आज हम फिर से लेकर आ गए हैं physics chemistry calculation के ऊपर एक और वीडियो। तो आज के इस वीडियो के लिए जो हम लोग कैलकुलेशन करने वाले हैं उसका क्वेश्चन हमने पिक किया है chemistry के एक चैप्टर मोल कॉन्सेप्ट से। तो चलिए आज का ये वीडियो शुरू से लेकर आखिरी तक देखते रहिए और सीखते रहिए। तो आज का हमारा ये क्वेश्चन होने वाला है 1.03 minus x divided by 53 plus x upon 50 is equal to twenty upon one thousand. अगर आपको इस वीडियो से कुछ भी सीखने को मिले तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर ज़रूर करिएगा। तो इस क्वेश्चन को हम लोग आसान करने के लिए क्या कर सकते हैं, यहाँ पर देखिए सबसे पहले 20 से हम लोग ये 1000 को डिवाइड कर लेते हैं। तो 10 से डिवाइड करेंगे तो ये 0 0 कैंसिल, उसके बाद 2 से डिवाइड करेंगे तो 2 से ये आ जाएगा 50, 2 से हो गया 50, तो वन अपान फिफ्टी इधर बचा। तो नेक्स्ट लाइन में हम लोग ऐसे लिख सकते हैं 1.03 minus x divided by 53 is equal to, अब देखिए इधर है वन अपान फिफ्टी, तो वन अपान फिफ्टी लिख लेते हैं। और एक काम करते हैं, ये वाला जो पार्ट है एक्स अपान फिफ्टी वाला, इसको हम लोग इस साइड कर लेते हैं। तो ये कुछ ऐसे बन जाएगा एक्स अपान फिफ्टी। तो नेक्स्ट लाइन में क्या लिखेंगे, 1.03 minus x divided by 53। अब ध्यान दीजिए राइट साइड में यहाँ पर डिनोमिनेटर 50 है, इधर भी डिनोमिनेटर 50 है, तो हम लोग न्यूमरेटर को एक साथ लिख सकते हैं कुछ इस तरीके से 1 माइनस एक्स डिवाइडेड बाई 50। अब इसके बाद सिंपली क्या करना है, इधर हम लोग को क्रॉस मल्टीप्लाई कर देना है 50 का और इधर क्रॉस मल्टीप्लाई कर देना है 53 का। तो कुछ इस प्रकार से हो जाएगा 50 multiplied by 1.03 minus x is equal to 53 multiplied by 1 minus x. अब नेक्स्ट पेज पे हम इसी को लिख लेते हैं एक बार। तो सबसे पहले 50 का मल्टीप्लाई हम लोग 1.03 में करेंगे। तो 50 का मल्टीप्लाई करना है 1.03 में। तो सबसे पहले यहाँ पर एक काम करते हैं, ये जो 50 है इसको हम लोग चाहें तो ऐसे लिख सकते हैं 5 multiplied by 10 multiplied by 1.03, क्योंकि 5 में 10 का गुणा करेंगे तो 50 आएगा। अब ऐसा करने से फ़ायदा क्या होगा, अब इस 10 के मल्टीप्लाई से हम लोग इस पॉइंट को एक प्लेस आगे कर सकते हैं। तो 10 का मल्टीप्लाई इसमें हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर बचेगा 5 मल्टीप्लाइड बाई ये हो जाएगा 10.3। हम बहुत ही डिटेल में आपको बता रहे हैं, अगर आपको आता है पहले से तो आसानी से आप डायरेक्ट कर सकते हैं। अब 5 का मल्टीप्लाई करना है 10.3 में, तो कैसे हो जाएगा, ये हो जाएगा 5 में 3 का गुणा करेंगे 15, एक बचा, 5 में 0 का 0 और एक यहाँ से आ गया, 5 में 1 का करेंगे तो हो जाएगा 5 और एक प्लेस पे डेसिमल यानी कि 51.5। तो यहाँ से हमको मिल गया 51.5।
अगेन यहाँ पर फिफ्टी का मल्टीप्लाई एक्स में भी करना पड़ेगा, तो यहाँ से हमको मिलेगा माइनस फिफ्टी एक्स। और इस साइड देखिए, इस साइड फिफ्टी थ्री का मल्टीप्लाई वन में तो फिफ्टी थ्री होगा, और अगेन यहाँ पर फिफ्टी थ्री का मल्टीप्लाई एक्स में तो यहाँ से मिल जाएगा माइनस फिफ्टी थ्री एक्स। अब इसके बाद माइनस फिफ्टी थ्री एक्स को इधर लेकर आते हैं और इधर से फिफ्टी वन पॉइंट फाइव को इधर कर लेते हैं, तो फिफ्टी थ्री एक्स इधर आएगा तो इसका साइन चेंज हो जाएगा, माइनस से ये प्लस में कन्वर्ट हो जाएगा, ये हो जाएगा फिफ्टी थ्री एक्स और इधर पहले से है फिफ्टी एक्स। राइट साइड में क्या हो जाएगा, फिफ्टी थ्री पहले से है और fifty one point five left hand side से राइट हैंड साइड में जाएगा तो इसका भी साइन चेंज हो जाएगा, ये हो जाएगा फिफ्टी वन पॉइंट फाइव। अब इधर सब्ट्रैक्शन से हो जाएगा थ्री एक्स और इस साइड फिफ्टी थ्री में से फिफ्टी वन पॉइंट फाइव को हम लोग इस तरह से सब्ट्रैक्ट करेंगे, फिफ्टी थ्री और इधर है फिफ्टी वन पॉइंट फाइव, तो इधर पॉइंट लगा के जीरो लगा सकते हैं। अब दस में से पाँच जाएगा पाँच और यहाँ पर दो बचेगा, दो में से एक जाएगा, यहाँ पर एक और पाँच में से पाँच जाएगा जीरो, यानी कि वन पॉइंट फाइव। तो यहाँ पर हमको मिल गया वन पॉइंट फाइव। तो x is equal to one point five और यहाँ पर थ्री आ जाएगा इस तरह से क्रॉस मल्टीप्लाई में, यानी कि यहाँ पे आएगा थ्री। अब आप जानते होंगे डेढ़ का दोगुना होता है तीन, तो डेढ़ से काटेंगे तीन को तो यहाँ पर नीचे दो आ जाएगा, वन अपान टू। और वन अपान टू को हम लोग चाहें तो जीरो पॉइंट फाइव भी लिख सकते हैं। जीरो पॉइंट फाइव का मतलब आधा, हाफ, एक बटे दो। इस वीडियो से आपको कुछ भी सीखने को मिला हो तो कर दीजिए वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को कर दीजिए शेयर, और नीचे हमें कमेंट सेक्शन में बता दीजिए कि आपको इस वीडियो से क्या कुछ सीखने को मिला। तो चलिए मिलते हैं किसी और वीडियो में, धन्यवाद।